हेलो दोस्तों, makemyssc channel में आप सभी का स्वागत है। Complete_Reasoning की सीरीज में आज हम लोग जुड़े हैं एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक के लिए। इस टॉपिक का नाम है आपका एनालॉजी, और एनालॉजी में आज हम लोग डिस्कस करने वाले हैं अल्फाबेट एनालॉजी या फिर वर्णमाला सादृश्यता। एनालॉजी में इससे पहले हमने नंबर एनालॉजी, वर्ड एनालॉजी तथा फिगर एनालॉजी डिस्कस किया है, जिसके Link हम आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर रहे हैं। वहां से जाकर आप इन पुरानी वीडियोस को देख सकते हैं। अल्फाबेट एनालॉजी का आज पार्ट वन है, तो चलिए शुरू करते हैं अल्फाबेट एनालॉजी का सेशन और देखते हैं आज के प्रश्नों को। हम इसमें ssc के प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस को डिस्कस कर रहे हैं, जो ssc के विभिन्न परीक्षाओं जैसे SSC CGL, cpo, chsl तथा MTS या फिर आपका SSC जीडी या फिर स्टेनोग्राफर के एग्जाम में पूछा गया। तो चलिए आपके सामने एक क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर एक आपके सामने है, और बताइए इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर क्या होगा या फिर आप इसमें कौन सी अप्रोच लगाएंगे। ठीक है, एनालॉजी क्या कहती है कि फर्स्ट वाले पार्ट में एक नंबर, एक अल्फाबेट या एक फिगर का दूसरे फिगर से जो संबंध है, सेकंड वाले पार्ट में एक अक्षर या फिर एक अंक का या फिर एक फिगर का दूसरे वाली जो यहाँ फिगर वही सेम होनी चाहिए इस संबंध के साथ। ठीक है, तो अब आप खोजिए और देखिए, बताइए कि जो संबंध आपका फर्स्ट पार्ट में इस अल्फाबेट के साथ इस अल्फाबेट के साथ दिया गया है, वही आपके इस सेकंड वाले पार्ट में यन के साथ उसके आधार पर कौन सा अल्फाबेट होना चाहिए। ठीक है, और ये आपका क्वेश्चन ssc स्टेनोग्राफर के एग्जाम में चौदह सितंबर दो हज़ार सत्रह फर्स्ट पाली में पूछा गया क्वेश्चन है। तो अब बताइए इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर क्या होगा। इसके लिए सबसे पहले आपको अल्फाबेट के क्रम याद करने पड़ेंगे, उनके उल्टे क्रम याद करने पड़ेंगे। उसको याद करने की ट्रिक हम कोडिंग डिकोडिंग में जानेंगे। इसमें हम पहले एनालॉजी में थोड़ा सा डिस्कस करने वाले हैं, तो इसमें केवल आपको क्रम याद रहने से इसके क्वेश्चन सॉल्व हो सकते हैं। तो चलिए यहाँ देखते हैं। पहले यहाँ आपका ए दिया गया है और उसके बाद से आपका एफ दिया गया है। तो ए का बताइए आपका क्रम क्या होता है, तो ए का क्रम होता है आपका एक और आपका एफ का क्रम कितना होता है छह। मतलब दोनों में आपका डिफरेंस कितना है पांच का। मतलब ए से एफ तक चलने के लिए हमें यहां से प्लस पांच होना पड़ रहा है। ठीक है, तो ये आपका पार्ट वन कहता है कि यहां से यहां इस पार्ट में क्या संबंध आया कि ए से एफ तक चलने के लिए हमें कितना होना पड़ा, तो ए से एफ तक चलने के लिए हमें प्लस पांच होना पड़ा। मतलब यदि हमें यन से आगे बढ़ना है तो यहां हमें प्लस पांच होना पड़ेगा। अब आप यन में प्लस पांच करके बताइए क्या मान होगा। ठीक है, अब आप बताइए यन का मान क्या होता है, तो यन का जो क्रम होता है चौदह होता है, यन चौदहवें क्रम पर होता है। अब इसमें आप पांच जोड़ दीजिए, अब आ गया आपका उन्नीस। अब उन्नीसवें क्रम पर कौन सा अल्फाबेट है ये हमको बताइए। तो हम यहाँ करेंगे कि उन्नीसवें क्रम पर आपका कौन सा अल्फाबेट आता है, तो इसमें आपका यस आता है, ऑप्शन संख्या बी ही इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर होगा। और यहां हम यस पुट करेंगे और यही इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर भी होगा। ठीक है, तो बिल्कुल एक सिंपल सी अप्रोच थी, इसमें कुछ भी नहीं करना है। यहां से देखिए ए से एफ तक पहुंचने में हमें प्लस पांच होना पड़ा, तो यन से हम प्लस पांच होंगे और हम कहां पहुंचते हैं यस पर, जो हमें ऑप्शन संख्या बी में दिया गया है इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर।
कुछ भी नहीं इस प्रकार के सवालों में। ये ssc के प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन है, SSC stenographer grade C and grade D के एग्जाम में पूछा गया प्रश्न 2017 में। तो चलिए आगे बढ़ते हैं आज के अगले प्रश्नों की तरफ। ये रहा आपके सामने क्वेश्चन नंबर दो। अब बताइए इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर क्या होगा। और ये आपका क्वेश्चन SSC CGL का क्वेश्चन है, मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्नों में से एक। SSC CGL 2015 के एग्जाम में ये क्वेश्चन आपसे पूछे गए थे। तो अब बताइए इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर क्या होगा, या फिर इसमें हम कौन सी अप्रोच लगाएंगे। इसमें जो आपका फर्स्ट पार्ट है एनालॉजी में, ये जो फर्स्ट अल्फाबेट है इसकी संख्या है उससे कैसे संबंधित है, सेम कॉन्सेप्ट आपके सेकेंड वाले पार्ट में लगना है, ठीक है। तो बताइए इसमें कैसे संबंधित है। तो यहाँ देखिए एक बात हम जो यहाँ से ज्ञात कर सकते हैं, यहाँ आपका y दिया गया है, उसके बाद से चार दिया गया है, लेकिन एक और बात यहाँ दी गई है, y का आपका स्क्वायर दिया गया है। स्क्वायर दिया गया है मतलब दो का स्क्वायर आपका चार हो सकता है, लेकिन दो आपका y किस क्रम में आता है, तो दो आपका सीधे क्रम में तो आपका y आता नहीं, y पच्चीसवें स्थान पर आता है। लेकिन एक बात आप देख सकते हैं कि z और z के बाद y, मतलब यदि उल्टे से हम काउंट करते हैं, यदि उल्टी गिनती हम काउंट करते हैं तो y हमारा दूसरे स्थान पर आता है, ठीक है। और यदि y हमारा दूसरे स्थान पर आता है तो हम दो का स्क्वायर कर रहे हैं और सामने वाला मान आ जा रहा है, ठीक है। तो v आपका लास्ट से किस स्थान पर आता है, ठीक है। तो v हमारा लास्ट से किस स्थान पर आता है, तो v हमारा लास्ट से पांचवें स्थान पर आता है। अब पांच का स्क्वायर करेंगे तो पांच का स्क्वायर करेंगे तो हमारा मान कितना आएगा, तो हमारा मान यहाँ आएगा 25, कुछ भी नहीं है। ऑप्शन संख्या ए पिक करेंगे और आगे बढ़ेंगे। आप देख सकते हैं इस प्रकार के सवालों का पैटर्न कुछ भी नहीं है सवालों में, बस थोड़ा सा आपको इसमें कॉन्सेप्ट लगाना है, अप्रोच को ज्ञात करना है कि अप्रोच क्या है, और आप सवालों को मुश्किल से दो से तीन सेकंड में आसानी से सॉल्व करके आगे बढ़ जाएंगे। आप देख सकते हैं ये SSC CGL के प्रश्नों का लेवल है, बिल्कुल हल्के पैटर्न के क्वेश्चन है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं आज के अगले प्रश्न की तरफ। क्वेश्चन नंबर तीन आपके सामने है। ये क्वेश्चन लगातार दो परीक्षाओं में पूछा गया, मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्नों में से एक है। अब बताइए इस क्वेश्चन की अप्रोच क्या होगी। एक तो आपका ये क्वेश्चन SSC cpo 2015 में पूछा गया क्वेश्चन है, उसके बाद SSC CGL 2002 में भी ये क्वेश्चन पूछा गया था। तो ssc अपने क्वेश्चंस को रिपीट करते हैं। यदि आप ssc के प्रीवियस ईयर क्वेश्चन प्रैक्टिस करते हैं तो आप इस प्रकार के प्रश्नों को आसानी से बना लेंगे। अब बताइए इसमें क्या अप्रोच लगाएंगे या फिर कौन सी अप्रोच यहाँ होनी चाहिए, ठीक है। तो आइए देखते हैं। यहाँ आपका दिया गया है बी, बी आपका कौन सा क्रम है, तो बी हम बोलेंगे उसके क्रम आता है दूसरा, ठीक है, और उसके बाद से हो जाता है सोलह, ठीक। तो बी के बाद आपका दूसरा क्रम है लेकिन सोलह हो गया। तो एक कॉन्सेप्ट हम लगाएंगे कि हो सकता है इसमें आठ से गुणा कर दिया गया हो, बिल्कुल हो सकता है, लेकिन आपका डी कौन से क्रम पर आता है, तो डी हम बोलेंगे चार में आता है, और उसमें से जब आठ से गुणा करते हैं तो क्या हमें कहीं ऐसा मान दिखाई दे रहा है जो इसके करीब हो, तो बिल्कुल नहीं दिखाई दे रहा, मतलब ये वाला कॉन्सेप्ट इसमें लगने वाला है नहीं, ठीक है। तो अब हम दूसरे कॉन्सेप्ट्स की तरफ मूव करेंगे।
बी का क्रम आपका है दो, और दो के पावर यदि हम चार करते हैं तो दो दूनी चार, दूनी आठ और दूनी सोलह आपका बिल्कुल आ सकता है। दो के पावर चार करने पर मान आ सकता है, ठीक है। Two into two into two into two, दो दूनी चार, दूनी आठ, दूनी सोलह, मतलब यहाँ हम क्या कर सकते हैं, दो के पावर चार कर सकते हैं तो हमारा सामने वाला मान आ सकता है। फर्स्ट पार्ट को तो हमने ज्ञात कर लिया कि फर्स्ट पार्ट हमने कैसे किया है, ये वाला फर्स्ट पार्ट। अब एनालॉजी कहती है कि आप सेकंड पार्ट में जाइए, इस वाले सेकंड पार्ट में आइए और ये जो अल्फाबेट दिया गया है दूसरी वाली संख्या से उसी प्रकार संबंधित होगा जिस प्रकार पहले वाले पार्ट में एक संख्या दूसरे से संबंधित है, ठीक है। तो हम आए दूसरे पार्ट में। अब देखिए यहाँ हम क्या करते हैं, तो यहाँ हम आने के बाद देखते हैं पहले डी का क्रम। डी का क्रम आपके पास क्या है, तो डी हम बोलते हैं कि चौथे क्रम पर है। अब इसके बाद से हमें इसका फोर करना है, मतलब चार इंटू चार इंटू चार इंटू चार करना है, ठीक है। तो अब बताइए सिंपली केवल इसको गुणा कर देना है और हमारा मान आ जाएगा। तो यहाँ देखिए चार चौके सोलह, चौके चौसठ, और चौसठ में आपको चार का गुणा करना है। तो यहाँ देखिए पूरा गुणा करे भी हम इसका मान निकाल सकते हैं। चार चौके सोलह, चौके चौसठ, चौके दो सौ छप्पन यहाँ आपका मान आ गया ऑप्शन संख्या सी। लेकिन यहाँ देखिए एक और तरीके से हम इसका मान ज्ञात कर सकते हैं यदि हमें गुणा नहीं करना है तो। चार चौके सोलह, चौके चौसठ, ठीक है, चौसठ में लास्ट में हमें चार से गुणा करना है। तो एक बात बताइए, यदि हम चार में चार का गुणा करते हैं तो हमारा लास्ट में मान कितना आता है, छः। और क्या यही यदि आपको यहाँ कहीं और छः दिख रहा है, बिल्कुल नहीं, आप ऑप्शंस देख सकते हैं, लास्ट में कहीं भी अलग जो है छः दिखाई नहीं दे रहा है, सिर्फ ऑप्शन संख्या सी में ही दिखाई दे रहा है। तो सिंपली हम इसमें ऑप्शन पिक कर सकते हैं, ऑप्शन संख्या सी, और यही इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर भी होगा, ठीक है। तो बिल्कुल हल्के पैटर्न का क्वेश्चन है, कुछ भी नहीं है सवालों के। दो एग्जाम में लगातार पूछे गए हैं, SSC cpo एसआई के एग्जाम में 2015 और SSC CGL के एग्जाम में। सिंपली आपको करना क्या है, यह आपका बी का क्रम है दो, दो के पावर चार कर दीजिए, डी का क्रम है चार और चार के पावर चार कर दीजिए, आपका ऑप्शन संख्या सी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो गया दो सौ छप्पन। दो एग्जाम में पूछा गया प्रश्न मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्नों में से एक है, ठीक है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं आज के अगले प्रश्न की तरफ। ये रहा आपके सामने क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर चार। अब बताइए इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर क्या होगा। अप्रोच आप इसमें कौन सी लगाएंगे, ये भी एक इंपॉर्टेंट है, क्योंकि यदि बिना अप्रोच के कभी एक बार क्वेश्चन सही हो गया लेकिन अगली बार गलत होने के चांसेस रहते हैं। तो बताइए इसमें आप कौन सी अप्रोच लगाएंगे। और ये आपका SSC stenographer grade C and grade D 2017 first पाली में पूछा गया प्रश्न है, मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्नों में से एक है। अब बताइए इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर क्या होगा। तो आते हैं पहले फर्स्ट पार्ट में, क्योंकि एनालॉजी क्या कहती है कि फर्स्ट पार्ट में पहले आप देखिए जो संबंध है एक अल्फाबेट का दूसरी अल्फाबेट से, या फिर एक संख्या का दूसरी संख्या से, या फिर एक फिगर का दूसरा फिगर से, वही आपके सेकंड पार्ट में एक फिगर एक संख्या या फिर एक अल्फाबेट का दूसरे अल्फाबेट से होना चाहिए। तो अब आते हैं हम पहले पहले पार्ट में और देखते हैं कि यहाँ क्या संबंध है। तो आइए पहले यहाँ देखते हैं।
तो यहाँ है आपका यम, यम के बाद हो गया यन, यानी प्लस वन हम कह सकते हैं, ठीक है। पहले हम अप्रोच लगाते हैं क्या अप्रोच हो सकती है। उसके बाद से यहाँ है आपका आई, तो आई के बाद प्लस वन करिए, यहाँ जे आ गया। लेकिन एक बात आप हमें बताइए, यह कहीं ऑप्शन में आपको जे दिख रहा है, यहाँ आर दिख रहा है, यहाँ आपको यस दिख रहा है, यहाँ आर दिख रहा है, यहाँ आपको यस दिख रहा है, मतलब ये तो फिक्स है, या तो आर होने वाला है या यस होने वाला है। अब इन दोनों में बस आपको कंफ्यूजन है, या तो आर होगा या तो यस होगा। अब बताइए क्या होगा यहाँ। लेकिन एक बात यहाँ देखिए, डी के बाद जेड हो गया, डी के बाद जेड हो गया, मतलब हम क्या यहाँ कह सकते हैं कि डी का स्थान आपका उल्टे क्रम से अब यहाँ से उल्टा बढ़ रहा है, ठीक है। तो यहाँ हम कहेंगे कि यहाँ माइनस चार हुआ है। कैसे माइनस चार हुआ तो देखिए यहाँ देखिए, डी के बाद आपका क्या आ जाएगा, सी आएगा, सी के बाद आपका क्या आ जाएगा, बी। उल्टे क्रम में हम बढ़ रहे हैं, ठीक है, ध्यान रखेंगे इस बात को। उसके बाद से आ जाएगा ए। अब जब हम ए पर आ गए उसके बाद से अभी भी हम उल्टे क्रम में बढ़ रहे हैं, तो ए के बाद क्या आएगा आपका जेड। तो यहाँ देखिए हमने बोला था माइनस चार, कैसे, तो एक दो तीन चार और चौथे क्रम पर है उल्टे से, मतलब माइनस चार है। ये तो यहाँ फिक्स हो गया। एक कॉन्सेप्ट हमने यहाँ से ज्ञात कर लिया कि ये जो आपकी संख्या है एम से जो जेड हुई है वो उल्टे से चौथे नंबर पर, यहाँ मतलब यहाँ से माइनस चार हो रहा है। मतलब एक बार आगे करके देख लेते हैं, जो सेकंड वाली संख्या है क्या माइनस चार करने पर कोई इसमें से मान आ रहा है, जी आपका हो गया, एच हो गया, या H G, G H H G में से कोई एक मान आ रहा है। तो आइए देखते हैं पहले, तो यहाँ हमारा मान क्या है, के, और जब के में से हम माइनस चार करते हैं, पहले बताइए के का आपका क्रम कौन है, तो के आपका ग्यारहवें क्रम पर है, उसमें से जब आप माइनस चार करते हैं तो आपका मान कितना आएगा, तो आपका मान सात आएगा। अब सातवें क्रम पर आपका कौन होता है पहले ये बताइए, तो सातवें क्रम पर आपका होता है जी। तो मतलब सिंपल हम यहाँ क्या पुट करने वाले हैं, तो सिंपल यहाँ हम जी पुट करने वाले हैं। क्या जी हमें ऑप्शंस में दिख रहा है, तो बिल्कुल दिख रहा है हमें ऑप्शंस में, दो ऑप्शंस में हमें जी दिखाई दे रहा है, एक तो ऑप्शन संख्या ए में और एक ऑप्शन संख्या डी में। यहां तक तो क्लियर हो गया, ठीक है। तो इसको पहले हम इरेज करते हैं। यहाँ देखिए एक तो यहाँ से क्लियर हो गया कि यहाँ क्या होना है, तो यहाँ आपका माइनस चार होना है और यहाँ आपका मान जी आना है। अब आपका एक कंफ्यूजन अभी बचा हुआ है, और वो बचा कहाँ हुआ है, तो यहाँ देखिए एम और एन में कंफ्यूजन आपका बचा हुआ, प्लस वन तो हो नहीं रहा है और कोई यहाँ मान दिखाई नहीं दे रहा। लेकिन एक बात आप हमें बताइए, यम का आपका क्रम क्या है, तो यम हम बोलेंगे कि हमारा क्रम तेरह है, और आपका यन का क्रम क्या है, तो यन हम बोलेंगे आपका चौदह है। और दोनों को एक बार ऐड कीजिए, आपका मान कितना आ रहा है, तो हम बोलेंगे कि हमारा मान यहाँ कितना आ गया, सत्ताईस आ गया। तो हो सकता है ऐसा कि यहाँ जो आपका आई दिया गया हो और कोई और पर्टिकुलर संख्या खोजकर इन दोनों के जोड़ने पर हमारा मान सत्ताईस आ रहा हो, ऐसा हो सकता है, ठीक है। तो एक बार पहले हम करके देख लेते हैं कि ऐसा संभव है। तो आइए यहाँ, तो अब आपका आई का क्रम क्या होता है, तो यहाँ आपका आई का क्रम होता है नौ, ठीक है, और उसमें हमें क्या जोड़ना है, कुछ ऐसी संख्या जिससे हमारा मान कितना हो जाए, सत्ताईस। तो अब आप सिंपली सत्ताईस में से नौ घटा दीजिए, आपका मान कितना आएगा, क्योंकि यहाँ आपका आ जाएगा अठारह, क्योंकि नौ दूनी अठारह, नौ त्रि सत्ताईस, तो यहाँ हम कहेंगे हमारा मान अठारह आ जा रहा है, ठीक है।
तो यहाँ अठारहवें क्रम पर आपकी कौन सी संख्या हुई ये बताइए। तो हम बोलेंगे कि यहाँ अठारहवें क्रम पर हमारा आर आ रहा है। तो क्या आर कहीं ऑप्शंस में हमें दिखाई दे रहा है? तो जी बिल्कुल, हमें ऑप्शन संख्या ए में दिखाई दे रहा है, बिल्कुल आर, और यही इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर भी होने वाला है। तो यहाँ आपका आ गया आर और उसके बाद जी, और हमें दिखाई कहाँ दे रहा है? तो ऑप्शन संख्या ए में। यहाँ देखिए आपको ऑप्शन संख्या ए में दिखाई दे रहा होगा और यही इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर भी होगा। ऑप्शन संख्या ए हम पिक करेंगे, आर जी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर होगा। आप देख सकते हैं बिल्कुल हल्के पैटर्न के क्वेश्चन नहीं है, कुछ भी नहीं है इस प्रकार के सवालों में। SSC stenographer grade C and grade D 2017 के एग्जाम में पूछा गया प्रश्न है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं आज के अगले प्रश्नों को। यहाँ आपके सामने है क्वेश्चन नंबर पांच और ये आपका क्वेश्चन SSC MTS मल्टी मल्टीटास्किंग परीक्षा टायर वन 16 दिसंबर 2017 फर्स्ट पाली में जितने भी एग्जाम हुए थे उसमें ये क्वेश्चंस पूछे गए थे। अब बताइए इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर क्या होगा। तो आते हैं देखिए प्रश्नों की तरफ। यहां देखिए आपका दिया गया है ए जी, ठीक है, और उसके बाद से जेड और उसके बाद से टी, ठीक। तो एनालॉजी कहती है कि आप पहले पार्ट में, इस पहले वाले पार्ट में एक संख्या का दूसरी संख्या से या फिर एक अल्फाबेट का दूसरे अल्फाबेट से कॉम्बिनेशन बैठाइए और सेकेंड पार्ट में भी सेम होगा उसी प्रकार से, ठीक है। तो हम यहां आते हैं पहले फर्स्ट पार्ट में। तो यहां ए के बाद आपका जेड हुआ है, मतलब माइनस वन हम कह सकते हैं, लेकिन जे के बाद माइनस वन एक बार करके देखिए क्या हमें आई कहीं ऑप्शंस में दिख रहा है, तभी हम इस सीरीज को आगे बढ़ाएंगे। कि यदि यदि नहीं दिख रहा है तो सीरीज को आगे बढ़ाने का कोई मतलब नहीं है, ठीक है। लेकिन हमें आई यहां कहीं भी नहीं दिख रहा है, मतलब यहां से हम सीरीज को आगे नहीं बढ़ाएंगे, कोई और मेथड देखते हैं। लेकिन एक बात देखिए, ए का आपका क्रम क्या है, तो हम बोलेंगे ए का क्रम हमारा यहाँ एक है और जी आपका किस स्थान पर आता है, तो जी यहाँ हमारा सातवें स्थान पर आता है, यहाँ तो फिक्स है। लेकिन एक बात हमें और दिखाई दे रही है, आपको सीधे क्रम और उल्टे क्रम याद होने चाहिए। यदि आपको याद है तो आप इस प्रकार के सवालों को अप्रोच समझ सकते हैं और बिल्कुल दो से तीन सेकंड में इस प्रकार के क्वेश्चंस को कर सकते हैं। जेड का आपका क्रम क्या है, तो जेड का आपका क्रम उल्टे से एक है। और टी का बताइए आपका उल्टे से क्रम क्या है, तो एक बात हम यहां देख सकते हैं कि टी का हमारा उल्टे से क्रम सात है। मतलब यहां देखिए, यहां सीधे से क्रम आपका एक रेशियो सात है और यहां आपका उल्टे से क्रम एक रेशियो सात है। मतलब इसी सीरीज में आपका पार्ट सेकंड आगे बढ़ेगा और पार्ट सेकंड में जो अप्रोच लगने वाली होगी इसी से संबंधित होगी। अब जे पर आइए, आपका जे का क्रम क्या होता है, तो जे आपका दसवें स्थान पर होता है। उसके बाद से आपका डी का क्रम क्या होता है, तो डी आपका चौथे स्थान पर होता है। मतलब इसमें दस रेशियो चार का अनुपात है। अब आपको कहा क्या करना है, तो आपको उल्टा जाना है और उल्टा में क्या लिखना है, आपको दस रेशियो चार लाना है। अब उल्टे से दसवें स्थान पर आपका कौन आता है ये बताइए, तो उल्टे से दसवें स्थान पर हमारा आता है क्यू।
क्या क्यू का में हम कहीं ऑप्शन में हमें दिखाई दे रहा है? तो बिल्कुल दिखाई दे रहा है और सिर्फ ऑप्शन संख्या सी में ही दिखाई दे रहा है। तो मतलब इससे अधिक तो हमें सॉल्व करने की जरूरत है नहीं, क्योंकि हमारा ऑप्शन मिल चुका है और सिर्फ इतना ही पिक करके हम आगे बढ़ जाएंगे। लेकिन फिर भी एक बार देख लीजिए, क्योंकि आपका चार नंबर पर उल्टे से क्या आता है, तो उल्टे से चार नंबर पर आपका डब्लू आता है। आपका ऑप्शन बिल्कुल सही है, बिल्कुल हल्के पैटर्न का क्वेश्चन है। SSC MTS मल्टीटास्किंग परीक्षा टायर वन सोलह दिसंबर सोलह सितंबर 2017 के एग्जाम में पूछा गया प्रश्न है। आप देख सकते हैं प्रश्नों का लेवल कुछ भी नहीं है, बस आपकी अप्रोच थोड़ी सी क्लियर होनी चाहिए। आपको अल्फाबेट के क्रम, सीधे क्रम, उल्टे क्रम आपको याद होना चाहिए। मुश्किल से दो से तीन सेकंड में आप इस प्रकार के प्रश्नों को बना ले जाएंगे। तो चलिए आगे बढ़ते हैं आज के आगे प्रश्नों की तरफ। क्वेश्चन नंबर छह आपके सामने है, बताइए इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर क्या होगा। और ये मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्नों में से एक है, क्योंकि ये ग्रेजुएशन लेवल के क्वेश्चन। यहां देखिए ये आपका cpo एसआई के क्वेश्चन पूछा गया है और 6 जुलाई 2017 फर्स्ट पाली के एग्जाम में पूछा गया प्रश्न है। अब बताइए इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर क्या होगा, ठीक है। तो यहां आते हैं, पहले हम प्रश्नों की तरफ देखते हैं कैसे हम सॉल्व करेंगे। तो एनालॉजी कहती है कि पहले आप पार्ट फर्स्ट को उठाइए, उसमें आप अप्रोच बिठाने की कोशिश कीजिए। यदि आप अप्रोच बिठा लेते हैं तो उसी से आप पार्ट सेकंड में उसके बाद मूव कीजिए, ठीक है। तो आइए हम आते हैं पार्ट वन की तरफ और यहां रहा आपके सामने पार्ट वन। तो देखिए यम के बाद आपका ओ आ गया, तो यहां तो आप सिंपली एक समझ सकते हैं बात को, जब आपका यम के बाद ओ आया है तो एक बात को समझ सकते हैं कि यम प्लस टू मतलब यम यन ओ, ठीक है, प्लस टू करने पर हमारा मान आ जा रहा है। तो यहां हम सिंपली प्लस टू कर दे रहे हैं, ठीक है, तो यम प्लस यन ओ, ठीक है, यन ओ। उसके बाद से हमारा आ गया यस, तो यस में क्या प्लस टू करने पर हमारा मान आ रहा है? ऑप्शंस में कोई संख्या ऐसी है जो यस के प्लस टू करने पर हमारा मान आ सकता है? तो एक बार देख लेते हैं। तो यस में प्लस टू करते हैं तो क्या हमारा मान आता है? तो यस टी यू मतलब यू हमारा आना चाहिए, यस टी यू, तो इसके मतलब हमारा यहाँ मान यू आना चाहिए। अब एक बात पहले आप देख लीजिए, क्या हमें ऑप्शन में कहीं यू दिखाई दे रहा है, एक ही जगह दिखाई दे रहा है या फिर दो जगह दिखाई दे रहा है? यदि एक जगह दिखाई दे रहा है तो हमारा ऑप्शन यहीं पे हो जाएगा, लेकिन यदि दो जगह दिखाई दे रहा है तो हमें आगे सॉल्व करने की जरूरत है। लेकिन यहां देखिए, यहां भी आपका यू है, यहां भी आपका यू है, तो दो ऑप्शंस तो आप एलिमिनेट कर सकते हैं, ऑप्शन संख्या ए और ऑप्शन संख्या डी हमने एलिमिनेट कर दिया। अब आपके सामने दो ऑप्शंस हैं और इन्हीं में से कोई होना है। लेकिन एक बात बताइए, यहां आपका यन है और उसके बाद से यल है। यन का स्थान आपका क्या होता है? तो यन का स्थान आपका सीधे से चौदह होता है और यल का स्थान आपका सीधे से क्या होता है? बारह होता है, मतलब माइनस टू हुआ है, ठीक है। यहां तक तो फिक्स हो गया कि माइनस टू हुआ, चौदह बारह है तो यहां माइनस टू हुआ है। तो अब आप क्या करेंगे, आप यच से यहां तो आप प्लस टू हो चुके हैं पहले ही, लेकिन ऊपर आपको होना क्या है, तो ऊपर एक बात को ध्यान रखेंगे, आप यहां माइनस टू होना है, ठीक है। अब आप यच में से माइनस टू हो जाइए, तब अब बताइए यच में से माइनस टू होते हैं तो आपका मान क्या आता है, तो हम कहेंगे कि हमारा मान यहाँ यफ आता है। कैसे, तो देखिए यच का क्रम क्या है आपका आठ है, ठीक है। और यफ का क्रम आपका क्या है, छह है, दोनों का डिफरेंस दो का है, मतलब माइनस टू हम बिल्कुल सही चलें, ठीक है। या फिर आठ में से दो घटा दीजिए, छह आ गया, छह स्थान पर आपका क्या आता है, यफ आता है, मतलब बिल्कुल सही। अब बताइए इसमें करेक्ट आंसर आपका क्या है, तो इसमें अब कोई उसमें गलत होने की गुंजाइश नहीं है, आपका ऑप्शन संख्या बी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है, बिल्कुल सही आंसर है इस क्वेश्चन का, और SSC cpo एसआई के एग्जाम में पूछा गया प्रश्न है, ठीक है। तो चलिए आज का सेशन यहीं पे समाप्त करते हैं। यदि ये वीडियो आपको पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक करें तथा इसी प्रकार reasoning से संबंधित अन्य इंपॉर्टेंट सेशन के लिए हमारे साथ जुड़े रहें। ध्यान रखें कि इससे पहले हमने dice, find missing number, number series, order and ranking, mathematical reasoning, analogy पर भी हमने पंद्रह वीडियो इससे पहले बनाई है। तो यदि आपने पुरानी वीडियोस नहीं देखी हैं तो एक बार इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में विजिट जरूर करें, वहां हम आपको topic wise, chapter wise playlist की Link प्रोवाइड कर रहे हैं, वहां से जाकर आप इन पुरानी वीडियोस को देख सकते हैं। तो चलिए आज का सेशन यहीं पर समाप्त करते हैं। यदि ये वीडियो आपको पसंद आई हो तो इस वीडियो को लाइक करें तथा इसी प्रकार reasoning से संबंधित अन्य इंपॉर्टेंट सेशंस के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।